सो गाइस, अब हम आगे बढ़ते हुए डिफेंस सिस्टम को कवर अप करेंगे कि किस तरीके से बॉडी में इम्यूनिटी और बॉडी हमें डिफरेंट बैक्टीरिया वायरस से बचाता है। तो इस डिफेंस सिस्टम को समझने के लिए हमको डायरेक्ट चलना पड़ेगा ब्लड में, क्योंकि जो हमारा आर्मी है वो मिलेगा आपको ब्लड में। तो जो ब्लड है आ, इस होल ब्लड आपके बॉडी का लगभग होता है एट परसेंट, ठीक है। इस ब्लड में आप देखें, कंपोजिशंस देखते हैं तो 55 percent around more than half आपका होता है प्लाज्मा और 45 परसेंट होता है आपका सेल्स, जो जिसमें आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, प्लेटलेट्स हैं, इस सारी चीज़ें होती हैं, वो होती हैं 45 परसेंट। और यहाँ एक बफी कोट भी आपको मिलेगा। ये जो होल ब्लड है, कंप्लीट ब्लड या होल ब्लड भी इसे बोलते हैं, इसको आप सेंट्रीफ्यूज करेंगे तो वो इस तरीके से ही सेपरेट आउट होता है। जिनका मॉलिकुलर वेट ज़्यादा होगा ऑब्वियसली वो नीचे सेटल डाउन हो जाएंगे और जो जिनका मास कम होगा वो ऊपर होंगे। तो इस तरीके से ये आपका होल ब्लड हो जाता है। इस जो ब्लड है, इस ब्लड में आपका जो कंटेंट है उसको अगर आप देखते हैं तो प्लेटलेट है, आपका डब्ल्यूबीसी है और आपका होता है आरबीसी। जो डब्ल्यूबीसी होता है वाइट ब्लड सेल या वाइट ब्लड कार्पस्कल्स बोलते हैं, रेड ब्लड सेल या रेड ब्लड कार्पस्कल्स और प्लेटलेट्स होते हैं जो मेनली क्लॉटिंग फैक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। आरबीसी, ठीक है। जो प्लेटलेट्स होते हैं 1.5 टू 4.5 या 4 मिलियन तक इनकी क्वांटिटी होती है ब्लड में। ये मैं आपको हर चीज़ बता रहा हूँ माइक्रोलीटर में कि एक माइ पर माइक्रोलीटर में कितनी होती है, 1.5। ये होता है आपका 5000 से लेकर 10,000 और ये होता है 3.5 से लगभग फाइव मिलियंस, ये इसकी क्वांटिटी होती है माइक्रो लीटर में। जब आप डब्ल्यूबीसी में जाते हैं तो यहाँ आ जाते हैं आपके न्यूट्रोफिल्स, न्यूट्रोफिल्स आपके आते हैं मोनोसाइट, मोनोसाइट्स आपके आते हैं ल्यूकोसाइट्स, आ, या लिम्फोसाइट्स बोलें जैसे, बेसिकली लिम्फोसाइट्स। आप कहते हैं स्नोफिल, स्नोफिल्स, और आते हैं बेसोफिल्स। तो अगर आप देखते हैं तो ये पॉइंट वन से पॉइंट फोर परसेंट, टू से फोर परसेंट, इस तरीके से इनका जो सबसे ज़्यादा होता है सिक्सटी टू एट्टी परसेंट ये आपके न्यूट्रोफिल्स होते हैं, फाइव टू एट परसेंट मोनोसाइट, और बाकी आपके लगभग ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट आपके लिम्फोसाइट्स होते हैं। तो ये जनरल मैं एक एस्टिमेटेड डिफ्रेंशिएशन किया हूँ कि कितने कितने अमाउंट में ये प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ जो आपका जो डिफेंस मैकेनिज्म है ना, वो करता है डब्ल्यूबीसी। डिफेंस यानी ये आपकी आर्मी है, डिफेंस। अब इनका फॉर्मेशन कहाँ होता है ये भी आपको पता होना चाहिए कि इनका फॉर्मेशन कहाँ हो रहा है। तो मेन जो लिम्फोसाइट्स होते हैं वो आपके होते हैं टी लिम्फोसाइट्स, वो होते हैं टी लिम्फोसाइट और होते हैं बी लिम्फोसाइट्स। जो मैंने आपको लिम्फोसाइट्स बताया था ना, उसी को मैं एलोबरेट कर रहा हूँ। टी और B lymphocyte. T represents thymus, जो बॉर्न बेबी होते हैं, यानी जो न्यूली बॉर्न बेबी हैं उनमें ये थाइमस ग्लैंड आपको बड़ा मिलेगा, क्योंकि जो ब्लड में जो ये बनते हैं वो बनते हैं आपके रेड बोन मैरो में। कहाँ बनते हैं? रेड बोन मैरो में। जो रेड बोन मैरो होता है और जहाँ ब्लड का फॉर्मेशन होता है जिसको हीमोपोएसिस बोलते हैं, हीमोपोएसिस आपका होगा रेड बोन मैरो। और रेड बोन मैरो की लोकेशन हो जाती है जो लॉन्ग्स और फ्लैटेड बोन्स होते हैं, लॉन्ग एंड फ्लैटेड बोन्स। ये इसके एग्जांपल आप देखेंगे, ह्यूमरस है, फीमर है, आपका स्टर्नम है, रिब्स है, आपका वर्टिब्रा है, आपका पेल्विक है। ये जो सारे लोकेशन लोकेशंस हैं वहाँ आपको मिलेंगे red bone marrow. Red bone marrow में ही आपका फॉर्मेशन होगा आ, इन लिम्फोसाइट्स का। जो यहाँ जो टी लिम्फोसाइट्स बनेंगे वो अपने मैचुरेशन के लिए थाइमस ग्लैंड में चले जाते हैं। जो थाइमस ग्लैंड होता है जस्ट आपके जो फेफड़े हैं जहाँ जुड़ते हैं, जिसको हम स्टर्नम बोलते हैं, स्टर्नम बोलते हैं, इसके जस्ट पीछे आपको ये थाइमस ग्लैंड मिलेंगे।
वहाँ इनका मैचुरेशन होता है टी लिम्फोसाइट्स का, ठीक है। और बी लिम्फोसाइट्स का formation obviously red bone marrow में ही हो रहा है और यहीं ये मैच्योर हो रहे हैं। और ये जाएंगे आपके जो, आपके जो टॉन्सिल्स हैं या लिम्फ नोड्स होते हैं वहाँ जाके ये मैच्योर होके या फिर वहाँ ये रिसाइड करेंगे। तो ये आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई है डब्ल्यू बी सी की। डब्ल्यू बी सी में डिफेंस की मैंने बात की थी। इस्टोफिल जो है वो आपका एलर्जिक के में एलर्जिक रिस्पॉन्स को बताता है, वो काफ़ी और भी फर्दर चीज़ें हैं उसको यहाँ डिस्कस नहीं करूँगा। तो यहाँ टी और टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट्स के ही बारे में हम बात करेंगे, क्योंकि हमको डायरेक्ट इम्यूनिटी में जाना है कि होगा क्या। तो बेसिकली मैं डायरेक्ट आ जाता हूँ टी लिम्फोसाइट में। जो टी लिम्फोसाइट्स है इसको फिर से तीन पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा। टी हेल्पर सेल जिसको टी फोर सेल्स भी बोलते हैं, उसके बाद टी साइटोटॉक्सिक सेल जिसको टी एट सेल्स भी बोलते हैं, और एक होता है टी मेमोरी सेल। ठीक है, ये है आपका टी लिम्फोसाइट। अभी मैं आपको बता रहा हूँ सेल मीडिएटेड, मीडिएटेड इम्यूनिटी। अभी मैं क्या बता रहा हूँ, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। तो इसमें क्या होता है हम देखते हैं। एक यहाँ बात आता है एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल, ये टी सेल्स के ही आ, आ, एक या डेंड्राइटिक सेल बोलते हैं। ये सारे आपके जहाँ भी चांसेस होते हैं एंटीजन के एंटर करने के, वहाँ इस तरीके के सेल्स मिलेंगे जिसको antigen, antigen presenting, presenting cells कहते हैं। तो ये यहाँ एक आपको बहुत ही खूबसूरत चीज़ देखने को मिलेगी कि इस किस तरीके से काम करते हैं। जो एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल होता है, आ, इसको पढ़ने से पहले आपको इसके बारे में भी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, जो कि कहलाता है एमएससी प्रोटीन। क्या है एमएससी प्रोटीन? इसको बोलते हैं मेजर, मेजर हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स। इसको बोलते हैं मेजर हिस्टोकम्पैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स प्रोटीन। ये प्रेजेंट होता है हर सेल में जो प्रोड्यूस हो रहे थे रेड बोन मैरो में, वहाँ हर सेल के पास कोडिंग होती है इस एमएससी की। आपके पूरे बॉडी में बर्थ के समय ही हर ऑर्गन्स में इस प्रोटीन को उनके मेम्ब्रेन सरफेस में बना दिया जाता है। इसी से ही हम रिकॉग्नाइज करते हैं सेल्फ और नॉन सेल्फ का, मतलब कौन अपना है और कौन पराया।
वो आपको यहीं से पता चलेगा। तो ये जो एमएससी प्रोटीन होते हैं वो हर सेल के बाहर में प्रेजेंट होते हैं। ये अगर आइडेंटिफाई नहीं हो पाता तो हम उसको as a non self identify करते हैं। अब यहाँ पास क्या होगा देखते हैं कि ये किस तरीके से काम करेगा। अब आपको पता है कि major histocompatibility complex MSC protein नाम का कोई चीज़ है। अब उसमें एपीसी क्या करेगा? एपीसी है एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल। जब तक आपका एंटीजन प्रेजेंट नहीं होगा तब तक आप उसके लिए इम्यूनिटी जनरेट नहीं हो पाएगी। तो अब वापस हम रिबैक करते हैं और रिकॉल करते हैं कोरोना वायरस को कि कोरोना वायरस में या कोरोना वायरस एक एंटीजन है तो उसको, उसके लिए हमारी बॉडी किस तरीके से डिफेंड करेगी। तो जो एपीसी सेल है, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल है, ये जब इन्फेक्ट करेगी तो इस तरीके से मैं बना रहा हूँ, ये जो है आपका एंटीजन है, उसको एजी से रिप्रेजेंट करता हूँ। ये इन्फेक्ट की, ये जब इन्फेक्ट करेगा तो इस चीज़ को ये अपने अंदर लेगी जो आपका एपीसी है और इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देगी। ये आपके जो टुकड़े हैं वो एंटीजेनिक टुकड़े हैं। इस एंटीजेनिक जो पीस है इसको सेल जो साइटोसोल है उसके अंदर ही एमएससी के साथ वाइंड अप कर दिया जाएगा। ये जो है इसको पकड़ के, ये है आपका मेजर हिस्टो कंपैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स, ये यहाँ इसको प्रोसेस कर दिया जाएगा। यहाँ क्या हो रही है, प्रोसेसिंग हो रही है, और इसको फिर इसी आगे प्रोसेस में ये एंटीजन यहाँ डिस्ट्रॉय होगा। यहाँ हो क्या रहा है आप ये देखिए, इसको डिस्ट्रॉय किया गया और जो इसके छोटे-छोटे पीसेस हैं उसको एमएससी प्रोटीन के ऊपर लगा के अब ये जो एपीसी है ये अपने ऊपर इस तरीके से रिप्रेजेंट करेगा, इस तरीके। जब ये रिप्रेजेंट करेगा तब यहाँ आएंगे आपके जो टी साइटोटॉक्सिक सेल हैं, उनके पास होता है एंटीजेनिक रिसेप्टर। क्या होता है? एंटीजेनिक रिसेप्टर, एंटीजेनिक रिसेप्टर। तो वो यहाँ आके बाइंड अप करेंगे, यहाँ पास आके इनसे बाइंड अप किए। ये जो रिसेप्टर है एंटीजेनिक रिसेप्टर, ये किस, किसको साइटोटॉक्सिक टी सेल में प्रेजेंट है ऑलरेडी, ये इस पे यहाँ बाइंड कर लिए। बाइंड करने के बाद होता क्या है कि ये इसको ट्रिगर नहीं करेगा। यहाँ जो कंसेप्ट है वो इस तरीके से है कि आप गाड़ी में की इंसर्ट किए, आपने ऑन किया, आपने ऑन कर लिया, गाड़ी ऑन हो चुकी है, बट गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए आपको गियर शिफ्ट करना पड़ेगा, तब जाके गाड़ी रन करेगी। तो ये सेम प्रोसेस यहाँ होता क्या है, यहीं पास आता है आपका कॉस्टिम्यूलेशन। ये एक वर्ड है कॉस्टिम्यूलेशन। कॉस्टिम्यूलेशन क्या करता है, यहाँ हम कुछ सिक्रीशंस करेंगे जो दूसरे को इन्फॉर्म करेगा कि भाई ये एंटीजन आ गया है, इस पे हमला करना है, आप अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाइए। तो ये जो टी हेल्पर सेल्स हैं और जो टी सेल्स आए हैं, ये जैसे इंटरल्यूकिन फर्स्ट हो गया, जो टी हेल्पर सेल है इंटरल्यूकिन फर्स्ट, साइटोटॉक्सिक है इंटरल्यूकिन टू, ये आपके सारे साइटोकाइनिन्स हैं, इंटरफेरॉन्स हैं, ये एक सेकेंडरी मैसेंजर्स हैं। आप ये समझिए कि आप मैसेज को भेज रहे हैं जो इन मैसेज को डिकोड कर सकते हैं। तो ये जो साइटोटॉक्सिक टी सेल है वो अपने आप को मैच्योर करेगा और ये इंफॉर्मेशन देगा। अब जो प्रोड्यूस होंगे इस तरीके के एंटीजेनिक रिसेप्टर के लिए, वो बहुत सारे टी एट सेल बना लेंगे सेम, और ये जो टी एट सेल्स हैं उसमें ऑलरेडी फीडेड है, जो रिसेप्टर है वो इसकी तरह से फीडेड हो चुका है। यहाँ जो ये फर्स्ट एंटीजेनिक एंटीजन रिप्रेजेंटिंग या प्रेजेंटिंग जो सेल्स हैं, जो इस पर्टिकुलर एंटीजेनिक पार्ट को रिप्रेजेंट किए हैं, उसके अकॉर्डिंग के जो रिसेप्टर बने हुए हैं वैसे टी सेल, टी लिम्फोसाइट्स बहुत सारे बन के तैयार हो जाएंगे। ठीक है, अब ये कहीं भी इस तरीके के एंटीजेनिक पार्ट को देखेंगे तो ये तुरंत बाइंड अप करके एक्शन करने लगेंगे और कुछ cell as a memory cell भी बने रहेंगे जो इस इंफॉर्मेशन को अपने अंदर लिए रहेंगे, कैरी ऑन किए रहेंगे कि ये ऐसा एंटीजन है, ऐसा एंटीजन आता है तो हमें तुरंत उसको क्या करना पड़ेगा, न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा। तो इस तरीके से जो बॉडी की इम्यून सिस्टम है, जो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी है, वो काम करती है। ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी बताया हूँ। और जो बी सेल होती है, बी लिम्फोसाइट होती है, वो एंटीजन एंटीबॉडी के तौर पे काम करती है, तो जिसमें वो एंटीबॉडी एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करती है। तो वहाँ भी कुछ इसी टाइप का फॉर्मेशन होगा, उसको हम अभी डेप्थ में नहीं जाते नहीं क्योंकि फिर पूरा इम्यूनिटी का लेक्चर शुरू हो जाएगा। तो मैं डायरेक्ट बताता हूँ, वो बनाएंगे एंटीबॉडीज़। एंटीबॉडीज़ भी स्पेसिफिक होंगे। हमारे बॉडी में इस तरीके के एंटीबॉडीज़ बनते हैं, आईजीजी है, आईजीएम है, आईजीए है और आईजीई है।
ये सारे एंटीबॉडीज़ आपके फॉर्मेशन होते हैं, जिसमें मोस्ट अबंडेंट होता है आपका आईजीजी एंटीबॉडी है और आईजीएम है, ये मदर से आपके फीटस में भी जाता है ताकि बेबी को भी इम्यून किया जा सके सर्टन डिजीज़ के लिए। तो ये सारे एंटीबॉडीज़ हैं। आईजीई है जो एनाफाइलेक्टिक शॉक्स होते हैं, एलर्जिक रहते हैं, वहाँ ये एंटीबॉडी काम करते हैं। तो ये जो एंटीबॉडीज़ हैं, जब वो स्पेसिफिक एंटीजन के, जब एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल स्पेसिफिक होते हैं, तो ये स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनाएगा उस पर्टिकुलर एंटीजन के लिए। और जो बी सेल्स होते हैं, जो बी सेल्स होते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं प्लाज्मा सेल्स में। किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं? प्लाज्मा सेल्स में, और एंटीबॉडी सिक्रीट करते हैं और कुछ बी मेमोरी सेल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो बी सेल भी मेमोरी सेल्स बना रहा है और आपका टी सेल भी मेमोरी सेल्स बनाता है। और हमेशा याद रखिए, जो सेकेंडरी अटैक है, सेकेंड अटैक है, जब बॉडी इम्यून हो जाता है तो उस, क्योंकि मेमोरी सेल्स बन चुकी है, तो उसका जो रिस्पॉन्स है, उसका जो डिफेंस सिस्टम है, वो फर्स्ट के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा फास्ट और रिगरस होता है और काफ़ी जल्दी इम्यूनिटी मिल जाती है जो आपको पता भी नहीं चलता। जैसे कि चिकन पॉक्स का जब इन्फेक्शन होता है फर्स्ट टाइम तो वो काफ़ी पेनफुल होता है, but once you are cured with that virus, जो सेकंड जब आप इन्फेक्ट होते हैं तो आपकी बॉडी को पता भी नहीं चलता और आप चिकन पॉक्स से इम्यून हो चुके होते हैं। तो इस तरीके का ही फंडा होता है। तो ये बेसिकली थोड़ा सा इम्यून सिस्टम आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से Corona वायरस अफेक्ट करेगा, क्योंकि इससे ही आगे की कहानी प्लॉट होगी। तो मैं प्लॉटिंग जो कर रहा हूँ, जो एक पूरा बेस तैयार हो रहा है, वो वन बाय वन स्टेप में कर रहा हूँ, ताकि जब मैं आपको समझाने सकूँ कि किस तरीके से जब पैथोजेनेसिस होता है और इसको रोका जाएगा तो हम क्या कॉन्सेप्ट्स या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन करते हैं एज वैक्सीन, वो हमको समझ आ जाएगा। तो I hope कि ये आपको समझ आया होगा। And please do like and share it with your friends this video if you found it helpful to understand this all coronavirus like stuff. तो आगे फिर से बढ़ते हैं हम कि आगे इसमें कैसे होने वाला है कि जो वैक्सीन्स हैं, तो यहाँ मैं आपको आ, कुछ वैक्सीन्स बताता हूँ। कुछ वैक्सीन्स मैं आपके सामने डिस्कस करूँगा, जैसे फाइज़र बायोनटेक का टोजीना मेरान मेरान है जो एमआरएनए टाइप का है। अब आप ध्यान से समझते जाइए कि हो क्या रहा है।